सदियों से चली आ रही सतभक्ति की ऐसी धारा ऋषियों, मुनियों, देवताओं और त्रिदेवों ने भी जिसका भेद ना पाया। भक्ति तो सभी करते हैं। और हरदम यह सोच रहती है कि रहने के लिए आलीशान घर हो, घूमने के लिए बड़े बड़े पार्क हो, खाने पीने के लिए स्वादिष्ट भोजन हो, हम कभी बीमार ना हो, कभी दुखी ना हो और कभी भी ना मरे। हरदम मौज मस्ती में रहे। पर क्या यह पर क्या यह संभव है? हम सब इतनी भक्ति करते हैं, व्रत करते हैं, श्राद्ध निकालते हैं, कावड़ लेकर आते हैं, मंदिरों में जाकर मूर्ति पूजा करते हैं,
भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाशमक्षशूलमक्षरम्।
चर्च में जाकर प्रेयर करते हैं, मस्जिद में जाकर नमाज अदा करते हैं
अल्लाहु अकबर कबीरा।
और गुरुद्वारों में जाकर माथा टेकते हैं, फिर भी दुखी क्यों है? लेकिन क्या आप जानते हैं वो कौन सी भक्ति है? वो भक्ति जिसने मीरा को जहर से बचा लिया, ध्रुव और प्रहलाद की रक्षा की, अंधे को आंखें और बहरे को कान दिए, कोढ़ी को काया दी, दुखियों को सुखी जीवन दिया, मरने वाले को जीवन दान दिया और लाइलाज बीमारियों को दूर किया।
जब संत रामपाल जी महाराज जी से दीक्षा ले ली थी, उसके बाद जब उनका कुछ विद इन मंथ कैंसर में राहत मिली।
जैसे हम लोग परमात्मा का आदेश आया, हम लोग हॉस्पिटल गए और ऑपरेशन कराया। भगत जी एक रुपया का भी दवाई माता जी को खाना नहीं पड़ा। और जो डॉक्टर कैंसर है बताते थे, वही डॉक्टर के मुख से हमने ये सुना भगत जी कि ये चमत्कार कैसे हो गया।
तो हॉस्पिटल में दिखाया तो कैंसर घोषित कर दिया डॉक्टर ने यहाँ। तो फिर इसके इलाज के लिए घूमे, इलाज भी नहीं हुआ तो फिर घर पे थक के बैठ गए। कैंसर के लिए जिंदल हॉस्पिटल में रहा, उसके बाद सपड़ा हॉस्पिटल में रहा, उसके बाद जयपुर में दिखाया, उसके में कोई इलाज नहीं हुआ। संत रामपाल जी महाराज जी ने चरणामृत प्रसाद दिया और आशीर्वाद दिया और भक्ति ज्ञान दिया और उसके बाद मैं तंदुरुस्त हूँ, हर दिन मैं अपना सब कुछ खाता हूँ, मुझे कोई समस्या नहीं।
मेरे को बीमारी ये थी सर कि ब्लड ट्यूब में मेरे को एक प्रकार का पस आ गया था और इन्फेक्शन हो गया था। उस इन्फेक्शन को डॉक्टर लोग वो कह रहे थे कि इसमें आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा। आश्रम पहुंचने में परमात्मा का नामदान लिया और जो उन्होंने मुझे उपदेश दिया, उस उपदेश देने के बाद उन्होंने आशीर्वाद दिया। आशीर्वाद देने के बाद तत्क्षण में मेरा ये रोग वहीं के वहीं दर्द बिल्कुल ठीक हो गया।
भक्ति सभी करते हैं, लेकिन उपरोक्त लाभ सिर्फ सतभक्ति से ही प्राप्त होते हैं। आज भी सतभक्ति करने वाले हजारों लाखों लोगों को शास्त्र अनुसार भक्ति का अद्भुत अनुभव प्राप्त हो रहा है। आइए जानते हैं ऐसे ही लाखों श्रद्धालुओं में से एक सद्भक्ति करने वाले इस श्रद्धालु का अनुभव।
सर नमस्कार, क्या नाम है जी आपका?
ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਜੀ।
सर कहाँ से आए हैं? सर क्या करते हैं?
ਮੈਂ ਅ, ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਟ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸਿਟੀ ਬੋਰਡ ਤੋਂ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਐਸ ਡੀ ਓ ਦੀ ਪੋਸਟ ਤੋਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਦੀ ਅ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਇੱਕ ਹੌਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਬਤੌਰ ਹੈੱਡ ਆਫ the department ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा कब ली?
ਮੈਂ 24 ਨਵੰਬਰ ਦੋ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਸੋਲਾਂ 'ਚ ਲਈ ਸੀ।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
ਆਮ ਜੋ ਸ- ਸ- ਸਾਰਾ ਸਮਾਜਿਕ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਣਾ, ਮੰਦਿਰਾਂ 'ਚ ਜਾਣਾ, ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ।
सर आप सरदार हैं, सिख हैं आप, क्या आपने अभी सिख धर्म छोड़ दिया?
ਜੀ ਨਹੀਂ, ਅਭੀ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾਂ ਜਾਣ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਕੋਈ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਛਡਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਸਿਰਫ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਸ਼ਾਸਤਰ ਵਿਧੀ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਗਤੀ ਵਿਧੀ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ।
गुरु ग्रंथ साहिब को मानते हो?
ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਆ, ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆ। ਉਸ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਵੀ ਉਹੀ ਬਾਣੀ ਉਸੇ ਅਨੁਸਾਰ ਸਾਰੇ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੀਕਸ਼ਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ।
संत रामपाल जी महाराज जी भी गुरु ग्रंथ साहिब को मानते हैं?
ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਸੰਤ ਰਾਮ ਜੀ ਮੰਨਦੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਬਾਣੀ ਪਰਫੈਕਟ ਆ, ਜੋ ਲਿਖੀ ਆ ਉਹ ਬਾਣੀ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਚੱਲਣ ਲਈ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਆ।
जब आप पहले ही गुरु ग्रंथ साहिब को मानते हैं तो आपने संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा क्यों ली?
ਹਾਂ, ਸਾਏ ਲੰਬੀ ਕਹਾਣੀ ਆ ਜੀ। ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੰਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਨੀ ਸੌ ਚੁਰਾਨਵੇਂ 'ਚ ਮੈਂ ਜੁੜਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੁੜਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕੀਤੀ, ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਰਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਝੂਠਾ ਕਤਲ ਦਾ ਕੇਸ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸੰਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਗੁਫਾ 'ਚ ਜਾ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸੱਠ ਪੰ- ਸੱਠ ਦਿਨ ਛਪੰਜਾ ਦਿਨ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੰਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਮਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਟ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੂਰਨ ਸੰਤ ਦੀ ਖੋਜ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਖੋਜ ਵਿੱਚ ਮਨ ਨੂੰ ਸੀ ਵੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਸੰਤ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਦੀ ਖੋਜ ਕਰਕੇ ਲੱਗਾ ਸੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਭਗਤ ਨੇ ਗਿਆਨ ਗੰਗਾ ਪੁਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਗਿਆਨ ਗੰਗਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਪੜ੍ਹ ਲਈ, ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਡ ਲੱਗੀ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਗਿਆਨ ਗੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੋਰ ਦੰਦ ਕਥਾ ਦਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਸੀ, ਉਹ ਸੁਣੀਆਂ ਸੁਣਾਈਆਂ, ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਇਹ ਸੱਚ ਆ, ਕੋਈ ਸੱਚ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅਚੰਭੇ 'ਚ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅਤੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਲੰਘ ਗਏ। ਅਖੀਰ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਸੋਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਮੇਰੀ ਲਲਕ ਜਾਗੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਸ ਭਗਤ ਨੂੰ ਜਿਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਥਮ ਮਤਲਬ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਦਵਾ ਦਾਂਗਾ, ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾ ਦੇਵਾਂਗਾ।
कौन से गुरु जी ਵਿੱਚ?
ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਜਦ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਚਾਨਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਹਸਪਤਾਲ ਚਲੇ ਗਏ, ਮੇਰਾ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਮੁੜਿਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਰ ਮੁੜਿਆ, ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸੀ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਪਤਨੀ ਸੰਤ ਤਰਲੋਚਨ ਦਾਸ ਜੀ ਦਾ Satsang ਸੁਣ ਰਹੀ ਸੀ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ, ਸੁਣਦੇ ਸੀ। ਤਾਂ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਚੈਨਲ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਹੋਰ ਚੈਨਲ ਬਦਲਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਵੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਬੈਠੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਜਦ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਚੈਨਲ ਬਦਲਦੇ ਦੌਰਾਨ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਦਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫੇਰ ਬਦਲਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੈਨਲ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਫੋ ਤੋਂ ਰਿਮੋਟ ਫੜ ਕੇ ਫਟਾਫਟ ਮੈਂ ਉਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦਾ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇਖਿਆ ਅਤੇ ਵੀ ਪਛਾਣੇ ਮੈਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਘੰਟਾ ਹੀ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਠ ਗਿਆ ਅਤੇ ਬੈਠਣ ਦੇ ਉਪਰੰਤ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਸੰਤ ਰਾਮ ਜੀ ਦਾ ਸਮੇਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ Satsang ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਸੰਤ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਾਖੀ ਭਾਈ ਬਾਲੇ ਵਾਲੀ ਅਤੇ ਪੁਰਾਣ ਸੰਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਇਆ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇ ਗੁਰੂ ਕੌਣ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਕਰਨ ਸੁਣਾਇਆ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਕੇ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਚਲਿਆ ਗਿਆ।
सर, आपने बताया था कि आपके ऊपर कत्ल का इल्ज़ाम था और उसके समाधान के लिए आप गुरमीत राम रहीम सिंह के गुफा में आप जाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सर, क्या वहाँ पर आपको कोई समाधान नज़र नहीं आया या समाधान नहीं मिला आपको?
ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸੰਤ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਸੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੁਣ ਕੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਮੁੜ ਆਇਆ। ਮੁੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਗਿਆ, ਮੈਂ 24 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ 16 'ਚ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਆਇਆ ਸੀ, 19 ਦਸੰਬਰ 1916 ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਾਇੱਜ਼ਤ ਬਰੀ ਹੋ ਗਿਆ।
सर, आप पंजाब सरकार में बिजली विभाग में एसडीओ के पद पर रहे हैं। आप अपने आप में एजुकेटेड पर्सन हैं, समझदार हैं। आपसे एक बात जानना चाहेंगे कि क्या कोई संत अपने अनुयायियों को केवल भक्ति के द्वारा या मंत्रों के द्वारा उनको राहत दे सकते हैं? आप मानते हैं ऐसा?
हाँ, ऐसा मानते हैं। संत रामपाल जी ग्रंथ साहब, वेद, बाइबल, कुरान शरीफ, चारों वेदों अनुसार, शास्त्र विधि अनुसार ਭਗਤੀ ਮਾਰਗ ਬਤਾਤੇ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਜਪਣ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲਾਭ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਦੁੱਖ ਕਸ਼ਟ ਸਾਰੇ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ।
सर, हर व्यक्ति भक्ति इसलिए करता है ताकि उसको सांसारिक, भौतिक, आर्थिक, मानसिक लाभ मिले। आपसे जानना चाहेंगे कि संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या-क्या लाभ मिले?
ਹਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾਣ ਨਾਲ ਅਧਿਆਤਮ ਗਿਆਨ ਹੋਇਆ, ਪੂਰਸ਼ ਮੋ ਪੂਰਨ ਮੋ- ਮੋਕਸ਼ ਦਾ ਮਾਰਗ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਨ ਮਾਰਗ ਮਿਲਿਆ। ਦੂਸਰਾ ਲਾਭ ਮੈਂ ਉੱਨੀ ਵੀਹ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕਤਲ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਰੀ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਤੀਸਰਾ ਇੱਕ ਲਾਭ ਹੋਰ ਆ, ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਅਸੀਂ ਪੀ ਆਰ ਲਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਈ ਤਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ 'ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਐਸੇ ਕੁਐਸਚ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਜਿਹਦਾ ਉਸ ਜਵਾਬ ਸਹੀ ਨਾ ਦੇ ਪਾਈ, ਉਹ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਮਨ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿਆ ਥਾ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜ ਆਏ। ਮੁੜ ਕੇ ਆ ਕੇ ਉਸਨੇ ਆਪਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਤਸੱਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਨਾਮ ਦੀਕਸ਼ਾ ਲੈ ਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਉੱਥੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਤੋਂ ਨਾਮ ਉਪਦੇਸ਼ ਲੈ ਲਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਬਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈ ਲਊਂ। ਅਤੇ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਲੈਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪ੍ਰਥਮ ਮੰਤਰ ਲੈਣ 'ਤੇ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਕੈਨੇਡਾ ਅੰਬੈਸੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੀ ਆਪਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿਓ ਅਤੇ ਡੇ- ਡੇਢ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਛੱਡਣ ਦਾ ਆਦੇਸ਼ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਪੀ ਆਰ ਮਿਲ ਗਈ, ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲਾਭ ਹੋਇਆ, ਚਮਤਕਾਰ ਹੋਇਆ ਜੋ ਜੋ ਜਵਾਬ ਹੋਏ ਨੇ ਤਿੰਨ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਤਿੰਨ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੀ ਆਰ ਮਿਲ ਗਈ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ।
सर, लगातार ये सुनने में आता है कि संत रामपाल जी महाराज जी से जो भी नाम दीक्षा लेता है वो नशा छोड़ देता है। आप पंजाब में रहते हैं और ये सुनने में मिलता है कि पंजाब में नशा बहुत चरम पर है, तो सर क्या आप भी कोई नशा करते थे पहले?
ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਜਾਂ ਗੁਰੂਆਂ ਨਾਲ ਧਾਰਮਿਕ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਆਮ ਡਰਿੰਕ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜਾਣ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ, ਸਮਾਜਿਕ ਬੁਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ, ਨੀਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਸਭ ਛੂਟ ਗਈਆਂ। ਨਸ਼ਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਆਉਣ 'ਚ ਤੋਂ ਮੈਂ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਖੜ੍ਹਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ।
सर, भगत समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
ਭਗਤ ਸਮਾਜ ਕੋ ਮੈਂ ਸੰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਸੰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜੋ ਪੂਰਨ ਸੰਤ ਹੈ ਉਹੀ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੂੰ ਵੀ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦੇ ਟੀ ਵੀ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲਾਂ ਉੱਤੇ ਸਤਸੰਗ ਆਉਂਦਾ, ਸੁਣੋ, 15 ਦਿਨ 20 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਸੁਣੋ। ਆਪਕੋ ਗਿਆਨ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਓ। ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਹੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰਾਣੀ ਸੰਤ ਰਾਮਪਾਲ ਜੀ ਦਾ 15-20 ਦਿਨ ਸ਼ਰਨ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਸ਼ਰਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਊਗਾ, ਆਪ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਸੰਤ ਰਾਮ ਜੀ ਹੀ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਤਿੰਨ ਲੋਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਨ ਸੰਤ ਆ, ਇਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕੋਈ ਸੰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਭਗਤੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਮਾਣਿਤ ਸ਼ਾਸਤਰ, ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਵੇਦ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ਸਤਿ ਸਾਹਿਬ।
अब Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji महाराज जी के सत्संग के माध्यम से उस अद्वितीय आध्यात्मिक ज्ञान के बारे में जानते हैं जिसके माध्यम से आप भी प्राप्त कर सकते हैं ऐसे आध्यात्मिक, मानसिक और भौतिक सुख जो अभी तक आपने सिर्फ मीराबाई, ध्रुव, प्रहलाद जैसे कुछ ही भक्तों की जीवन कथा में सुने होंगे। अब सुनिए तत्वदर्शी संत के संग शास्त्र अनुकूल भक्ति सत्संग, ऐसा अद्वितीय आध्यात्मिक ज्ञान जिसका है सर्वधर्मों के पवित्र शास्त्रों में प्रमाण।
श्री कृष्ण जी आध्यात्मिक गुरु भी थे पांडवों के और यादवों के। तो इस बात को सुनकर सभी ने खुशी मनाई कि भाई ठीक है, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। लगा दिए बीस बीस पचास पचास व्यक्तियों की सेवा कि जाओ जहां भगवान ने बताया उस क्षेत्र में जाके प्रभास क्षेत्र में और जमुना के किनारे पत्थरों पर घिसा घिसा के चूरा बना दो। अब घिसाने से पहले दोनों कड़े थे, वो कड़े तोड़े पहले तो अलग अलग पकड़न के। अब उन कड़े घिसान की ड्यूटी अलग दे दी चार चार पांच चार की कि तुम्हारी ये कभी कितने दिन में घिसाओ इनको। बाकी उन्होंने घिसा घिसू के वो कड़ा चूरा बना दिया। एक के पास दो चारों को कड़ा मिला था जिसने लास्ट में थोड़ा सा रह गया था, वो गोल गोल न्यू चमक गया, तो उस चमकदार सा घिसाने से चारों तरफ से चमक गया वो। तो उसने सोचा, जो आलसी सा था, सब ने अपना काम कर दिया, मेरा भी घिसा नहीं। तो उसने सोचा इसे एक कड़े में के बिजली पड़ा, यूं की यूं उसने जंगल में उस जमुना में फेंक दिया वो कड़ा, बाकी शेष कढ़ाई घिसा दी थी, उसका चूरा बना दिया। अब वो किसी मछली ने खाद्य पदार्थ जान कर वो खा लिया।
उस मछली को पकड़ लिया एक शिकारी ने, जिसका नाम बालिया नाम का एक धीमर था, जो मछियारा था। उसने पकड़ कर मच्छी जब ले गया, वह काटी, मछली काटी तो उसमें से वह सफ़ेद धातु निकली, बहुत चमकीली। तो शिकारी ने सोचा कि ये हो, हो ना हो कोई फौल, अच्छी फौलाद होगी या कोई चांदी ना हो। वो लेके गया सुनार के पास। सुनार कहने लगा, भाई ये चांदी नहीं है, ये तो अच्छा फौलाद अच्छा है। वो लोहार के पास ले गया। लोहार ने कहा कि बहुत अच्छा इस्पात है और इसका क्या बनाऊं? तो शिकारी ने कहा कि मेरे इस तीर का आगे का एरो बना दे, मेरे सर के ऊपर डाल दे, इसने बना के विषाक्त बना देना। तो उसका तीर के जो बाण होता है तीर का, उस बाण के आगे एक गोल एरो होता है तीखा, ताकि वो पशु पक्षी के जाके सीधा लगे मार दे उसको। तो वो विषाक्त बनवा लिया। उधर से कुछ दिनों के बाद उधर से जिन्होंने वो चूरा फेंका था जमुना में, उसका घास हो गया, जैसे डाब कुश, जैसे कुश होती है ना, कुसा, कुसा की तरह, और लम जैसे ईख देखा हो, ईख जैसे पत्तों का, और तेज धार के पत्ते उसके, जैसे आपने हमें मालूम है कि जैसे कई बार डाब होती है जिसको कुश बोलते हैं, कुसा, उसके इतने तीखे पत्ते होते हैं, उंगली का लपेटा आ जाए तो उंगली काट देता वो, आधे से ज्यादा काट देता, आधी, इतने तेज पत्ते होते हैं। लेकिन वो तो दुर्वासा के शराब से शापित था, वो एक ऐसा घास उग गया। उधर से क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद, एक वर्ष, दो वर्ष, चार वर्ष के बाद क्या हुआ, आपस में द्वारका के अंदर झगड़े शुरू हो गए। छोटे बड़े की लाज रही नहीं, थोड़ी सी बात पर मार काट मार काट मचा दी, थोड़ी सी बात पर कत्लेआम करने लग गए। फिर गांव के लोग पहले धार्मिक बहुत होते थे, अभी तक हुआ करते थे। गांव के अंदर कोई भी आपत्ति होती थी साधु संतों से, उसका विकल्प, उसका समाधान चाहा करते थे कि किसी तरह शांति हो नगर में। तो उनके पास तो श्री कृष्ण ही थे final, first and final, last and final. Shri Krishna ji के पास गए। श्री कृष्ण जी से बताया कि भगवान पता नहीं नगर में क्या बढ़ गया, क्या घुस गया नगर के अंदर, कोई किसी की बात सुनने को तैयार नहीं, बड़े छोटे की लज लाज रही नहीं, जरा सी बात होती है लट्ठम लट्ठा कत्लेआम होने लगे। भगवान कोई दया बख्शो, कोई समाधान बताओ इसका।
तो श्री कृष्ण जी ने क्या समाधान बताया कि अभी तुम्हारे ऊपर दुर्वासा जी का जो श्राप है वो प्रभावी हो गया, वो फल रहा है। तो बड़े चिंतित हुए। पहले तो भगवान ने समाधान बताया था कि सारे ने घिसा घिसू का चूरा बना कर डाल दो जमुना में, ना रहेगा बांस ना रहेगी बजेगी बांसुरी। जब वो संतो इस बात से संतोष पाया था लोगों ने कि चलो हो गया समाधान, और आज फिर श्री कृष्ण जी वही कह रहा है कि दुर्वासा जी का श्राप तुम्हारे ऊपर फल रहा है। अब वो उनके मुंह की तरफ देख रहे हैं, लेकिन हमारी बुद्धि इतना काम नहीं करती। जैसे हम भी ऐसे ही दुखी थे, पहले जाते थे गुरु किसी गुरु के पास, वो कुछ अपना दुख लेकर वो कुछ समाधान बताता था, फिर दूसरी बार कुछ और समाधान बताता था, तीसरी बार कह देता था ये तो तेरे भाग में है, तेने भोगना ही पड़ेगा, फिर पहले डले क्यों ढुआ रहा था ये। ऐसे ही ये सब का यही स्थिति है। तो श्री कृष्ण जी ने पहले ये कहा था, फिर कह रहा है कि अब तो ये भोगना ही पड़ेगा तुम्हें, अब ये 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 वो फल गया। तो फिर समाधान पूछा कि भगवान फिर आप समाधान बताओ। ऐसा करो, सभी जितने भी नर यादव हैं, पुरुष मेल ओनली, चाहे नवजात शिशु भी क्यों ना हो, प्रभास क्षेत्र में जाओ जहां वो कड़ा घिसाया था और चूरा डाल रखा था, वह घास उग रहा इतना बड़ा बड़ा कि वहां जाकर सभी के सभी जमुना में स्नान करके आओ, तुम तुम्हारा साप पाप मुक्त हो जाओगे, साप मुक्त हो जाओगे जमुना में नहाने से, स्नान करने से। अब सब बड़े प्रसन्न हुए कि बड़ा सरल उपाय बताया भगवान ने, और सभी अपने अपने बच्चों को, नवजात शिशु से उसी दिन जन्मा था उसी भी लड़के को, ओनली लड़कों को ले गए साथ में और पहुंच गए छप्पन करोड़ वहां पर। पहले स्नान करें जाते ही, ताकि सांप कटे हमारा पाप, ये सांप नाश हो, शराब खत्म हो। और बाहर आते ही, क्योंकि पहले मन मुटाव चल ही रहा था सभी का, उसने तू ऐसे क्या बोला था उस दिन, तू ऐसे कह, उस दिन सारे इकट्ठे हो गए, जब तक कभी कभी मिले थे। बाहर आते वो एक दूसरे को गाली गलोच, लट्ठम लट्ठा, और घास निकाल लें, घास पाड़े और मारे, गर्दन में लग के आर पार हो जाए, तलवार का काम करने लग गया वो घास। और छप्पन करोड़ यादव कटका मर गए, गए थे वहां सांप नाश करान, अपना नाश कर लिया वहां जाके। श्री कृष्ण जी के बताए समाधान अनुसार उनका सांप तक कटा नहीं, सांप तक नाश होया नहीं, यादव का नाश हो गया। अब यहाँ परमात्मा कहते हैं कि गरीबदास जी कहते हैं, तुम कौन राम का जपते जापम और ताते कटे ना ये तीनों तापम। समर्थ का शरणा गहो रंग होरी हो, भाई कदे न हो ए काज राम रंग होरी हो।
कि समर्थ की शरण में आ जाओ, तुम्हारा कभी अकाज नहीं होंगे और ये तीनों ताप का नाश हो जाएगा। अब प्रसंग चल रहा है, उसी पर चलते हैं। अब छप्पन करोड़ यादव कटका मर गए, आपस में कत्लेआम कर दिया। विष्णु पुराण के अंदर लिखा है कि कुछ यादव बच गए थे। श्री कृष्ण जी फिर गए अपने वहां से नगर से बाहर निकले। उसने उस घास को पाड़ा, उसमें यह लिखा कि वो मूसल बन गए, मूसल। उन मूसलों से शेष बचे हुए यादवों को खुद श्री कृष्ण जी ने मारा, कति नाश कर दिया। और आप जाकर लेट गया प्रभास क्षेत्र में एक वृक्ष के नीचे। भगवान श्री कृष्ण के पैर में पद्म, एक चमकीला पदार्थ, जैसे हमारे तिल हो जाते हैं, मुछ हो जाते हैं, ऐसा उनके पैर में जन्म से ही एक पद्म था। वो रात्रि में ऐसे चमकता था जैसे पचास सौ सौ वाट का बल्ब चस्या करे जगह, और दिन के अंदर भी उसकी चमक सी बनी रहती थी। तो श्री कृष्ण जी एक वृक्ष के नीचे सारा जब उनका नाश हो लिया, रहे खे को खुद मार कर शेष बच्चों को, और बैठ लेट गया उस वृक्ष के नीचे, पैर पर पैर रख के, पैर घुटने पर दूसरा पैर रखा हुआ था, पदम वाला पैर ऊपर था, वो चिमक रहा था। और वृक्ष की जो चारों तरफ जो टहनियां थी झुकी हुई थी, झुरमट सी बनी हुई थी। और वो शिकारी जिसने उस कढ़ाई के कड़े का अपना विषाक्त तीर बनवाया था, जहर से बुझा के तीर बनवा रखा था, उसी तीर को लिए हुए उस दिन, और सुबह से लेकर दोपहर तक वो घूमता रहा जंगल में, कोई शिकार नहीं मिला उसको, शिकार करने गया था। उसने क्या देखा कि वृक्ष की झुरमटें इतनी नीचे तक लटक रही थी, जमीन को छू रही थी, उनकी अंदर से उसने भगवान श्री कृष्ण जी के पैर के पदम की एक चमक देखी। उसने सोचा कोई मर्ग बैठा है, हिरण, और उसकी आंख चमक रही है, यदि मैं इधर से इधर से जाऊंगा तो ये भाग जाएगा, कोई हिरण मुझे मिला नहीं है, क्यों ना यहीं से इसको मार डालूं। झुरमटों में से निशाना साध के मर्ग की हिरण की आंख जान के भगवान श्री कृष्ण के पैर पर तीर मार दिया विषाक्त। ज्यों ही तीर लगा श्री कृष्ण जी कराहने लगे, रे मर गया रे मर गया रे मर गया रे। शिकारी ने सोचा किसी मानुष का मनुष्य का लग गया भाई, ये तो बात बिगड़ गई। दौड़ के आगे देखा, क्या देखा कि द्वारकाधीश मुकुट समेत वहां तड़फ रहा है। उस मुकुट आदि से वो पहचान गया कि ये राजा है।
तब उसने करबद्ध होकर कहा कि भगवान मुझसे गलती होगी, अनजाने में लग गया मेरी, आप तो अंतर्यामी हैं, आप सारी जानते हो, मेरी इच्छा नहीं थी आपको मारने की, मेरी कोई दुश्मनी नहीं थी आपसे, और ऐसे ऐसे मेरे से गलती होगी, मैंने आपके इस चमक को हिरण की आंख जाना। तब श्री कृष्ण जी ने कहा, क्योंकि काल के हाथ में रिमोट, वह दिव्यदृष्टि दे दी कि भाई ये तेरा और मेरा कोई पिछला अकाउंट था वो क्लियर हो गया, तेरा और मेरा पिछला हिसाब था वो क्लियर हो गया, तेरा दोष नहीं। अब वो शिकारी कहने लगा, भगवान आपका और मेरा, आप राजा मैं रंक, आपका और मेरा क्या हिसाब हो सकता है। तब श्री कृष्ण ने कहा कि मैं श्री राम रूप में आया था राजा दशरथ के घर, और आप थे बाली सुग्रीव के भाई। उस समय मैंने आपको वृक्ष की आड़ लेकर धोखा देकर मारा था, और आपने जब कहा था कि आपने ये बदला देना पड़ेगा, आप युद्ध के नियम से फेल हो गए हो, तब मैंने कहा था कि तेरा बदला दूंगा। आज तेरा मेरा वो अकाउंट क्लियर हो लिया। अब यहां परमात्मा कहते हैं, बदला कहीं ना जात है इस तीन लोक के माही, सतगुरु मिले कबीर से फिर लेन देन कछु नाही। अब क्या बताते हैं कि तीन लोक के इन भगवानों ने भी अपना टिट फॉर टेट पूरा करना पड़ता है, और तुम इनसे अपने संस्कार कटवाने की के लिए भक्ति कर रहे हो कि हमारा पाप कटे, हमें दुख दूर हो सुख दे। ये अपने दुख नहीं दूर कर सके, तुम्हारे कैसे कर देंगे, भगवान कहा करते थे कबीर जी। और समर्थ कबीर साहब की शरण में आने से फिर ये लेन देन समाप्त कर देंगे आपका, कुछ नहीं बचेगा। सब अपनी कलम के पास, समर्थ के पास पावर होती है कि मासा घटे ना तिल बधे, विध ना लिखे जो लेख, और साचा सतगुरु मेट कर ऊपर मार दे मेख। अपने आत्मा सूक्ष्म वेद में बताया है, दुर्वासा को पे तहा समझ न आई नीच, छप्पन करोड़ या दो कटे वो मची रुद्र की कीच। ओए होए। अभी ये भगवानों की तो दे दिया हिसाब किताब आपको, ये भगवान तो इसे थे आपके। अब जिनको आप ऋषि महर्षि मानते थे, दुर्वासा जी को तोप मानते थे कि बड़े महापुरुष हैं, वो तो नीच थे एक नंबर के। सूक्ष्म वेद के, के अंदर परमात्मा ने कहा है कि दुर्वासा कोपे तहा, दुर्वासा वहां क्रोधित हुआ किस बात पे? बच्चों ने मजाक कर दिया के बिजली गिर गई थी, साधु संत ठीक है बेटा भाग जाओ, खबरदार आगे बकवास करी है निकम्यो, ऐसी करते संतों के साथ मजाक करते, इतना कह के छोड़ सके था और शराब दे दिया तुम्हारा नाश होगा। आम व्यक्ति से भी गिरे हुए थे ये लोग जिनको मैं ऋषि माना करते थे। एक बुजुर्ग आदमी, बड़े आदमी से को बालक मजाक भी कर ले उसको इतना भयंकर श्राप दिया करते हैं। पूरे आत्माओं जैसे किसी के हाथ में बंदूक है, पिस्टल है, और कोई बालक मजाक कर दे और उसका वो गोली मार दे, वो तो एक ढेर आदमी होगा समर्थ, उसको पता है तो कितनी कितनी भयंकर वस्तु लिए रहा है, किसके किसके ऊपर दाग रहा है। वो नीच व्यक्ति होता होता है, मजाक करने से भी इतनी भी सहन नहीं कर सकता। तो इस स्थिति के थे वो ऋषि, उनके पास ये हथियार थे वचन के और शराब देने के। तो यहाँ सूक्ष्म वेद में लिखा है कि दुर्वासा को पेतहा क्रोधित हो गए और समझ न आई नीच, ये भी नहीं सोचा तू क्या करने जा रहा है। और छप्पन करोड़ यादव कट गए और वह मची रुद्र की कीच, यानी रक्त की गारा माच गई, खून की गारा मच गई। छप्पन करोड़ आदमी जहां लाश हो जाए और नदी बह कर चल पड़े खून की, रक्त की। तो यहाँ पुण्यात्माओं, ना तो ये भगवान समर्थ जिनको हम पूजा करते, ना ये ऋषि एक अन्य के जिनको ज्ञान ही नहीं था, इनको ये नहीं पता भगवान कौन है। अब ये भगवान के लिए निकले निकले थे घर से, साधना करेंगे, भक्ति करेंगे। अंगार रद्धा अंगारों से शीतलता की खोज करने लगे, अंगारों में, अंगारों पर चलने के अभ्यस्त हो गए। थोड़ी बहुत, थोड़ी आंच को भी हम, थोड़ी ही आग को, आंच को हम सुख मान रहे हैं। झूठे सुख को सुख कहे, ये मान रहा मनमोद, ये सकल चबीना काल का, कुछ मुख में कुछ गोद। अब परमात्मा क्या कहते हैं, भाई तन दर सुखिया कोई ना देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करे मन, सबका किया विवेका हो, सबका किया विवेका हो। तन दर सुखिया कोई ना देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करे मन, सबका किया विवेका हो, सबका किया विवेका हो।
भाई घाटे बादे सब जग दुखिया, के गृहस्थी बैरागी हो। घाटे बादे सब जग दुखिया, के गृहस्थी बैरागी हो। सुख देव ने दुख के डर से गर्भ में माया त्यागी हो। गर्भ में माया त्यागी हो। तंदर सुखिया कोई ना देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करते हैं, मन सबका किया विवेका हो। सबका किया विवेका हो। भाई जंगम दुखिया योगी दुखिया, तपस्वी को दुख दूना हो। जंगम दुखिया योगी दुखिया, तपस्वी को दुख दूना हो। आशा तृष्णा सब में व्यापे, कोई महल ना सुना हो। कोई महल ना सुना हो। तन दर सुखिया कोई ना देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करते हैं, मन सबको कियो विवेक हो। सबका किया विवेका हो। भाई साच कहूं तो जग ना माने, पर झूठ कही ना जाई हो। साच कहूं तो ये जग ना माने, पर झूठ कही ना जाई हो। ये ब्रह्मा विष्णु शिव जी दुखिया, जिन ये रहा चलाई हो। जिन ये रहा चलाई हो। तन दर सुखिया कोई ना देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करते हैं, मन सबका किया विवेका हो। सबका किया विवेका हो। भाई सूरपति दुखिया भूपति दुखिया, रंक दुखी बपरीति हो। सूरपति दुखिया भूपति दुखिया, रंक दुखी बपरीति हो। कहे कबीर और सब दुखिया, एक संत सुखी मन जीती हो। संत सुखी मन जीती हो। तन दर सुखिया कोई न देख, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करते हैं, मन सबको किया विवेका हो। सबका किया विवेका हो।
सूरपति दुखिया भूपति दुखिया, रंक दुखी बपरीति हो। सूरपति दुखिया भूपति दुखिया, रंक दुखी बपरीति हो। कहे कबीर और सब दुखिया, एक संत सुखी मन जीती हो। संत सुखी मन जीती हो। तन दर सुखिया कोई न देखा, जो देखा सो दुखिया हो। उदय अस्त की बात करते हैं, मन सबका किया विवेका हो। सबका किया विवेका हो। पुण्यात्माओं, सौभाग्य आपका और धन आपके माता पिता जिनसे जन्म हुआ, आपको वो अनमोल वचन सुनने को मिल रहे हैं जो इन ब्रह्मा विष्णु महेश को भी छींट भी नहीं लगी थी इस ज्ञान की, जो आपके ऊपर वर्षा कर दी भगवान ने। कभी सीडी के माध्यम से, कभी सत्संग के माध्यम से, कभी चिप के माध्यम से परमात्मा परमात्मा आपकी आत्मा पर वर्षा कर रहे हैं। और इस ज्ञान से एक बार परिपूर्ण हो जाना, आप देखना फिर भगवान यहाँ भी सुख देगा। और सतलोक में जाओगे जहाँ कभी मृत्यु नहीं होती, कभी वृद्ध अवस्था नहीं आती, किसी चीज का अभाव नहीं वहां पर। अब जो प्रसंग चल रहा है, जिस लोक में आप रह रहे हो ये अंगार बरस रहे हैं, और जहां अंगार थोड़े से कम हैं, हल्की आग वाले, हम उनको सुख मान बैठे हैं। अब क्या बताते हैं कि घाटे बाधे सब जग दुखिया और के गृहस्थी बैरागी हो। अब देखो पुण्यात्माओं, परमात्मा पाने के लिए जिसने घर त्याग दिया, हम उसको बैरागी मानते थे, सन्यासी मानते थे। अब वो बैराग प्राप्त करना और सन्यासी होना हमने कहाँ से ग्रहण किया, कौन से ग्रंथ से प्राप्त किया हमने ये ज्ञान? श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर तीन के श्लोक नंबर चार, पाँच, छः, सात में स्पष्ट वर्णन किया है कि अर्जुन, यदि तू काम छोड़ के कर्म सन्यासी बन गया, जंगल में जा बैठा, तेरा निर्वाह कैसे होगा, पेट कैसे पालेगा तू? इसलिए तू काम भी कर और भक्ति भी कर। फिर ये कहाँ से लाए, जंगल में घर छोड़ कर चले गए, जंगल में जाकर सुख होगा, जंगल में कैसे सुख होगा, वन में? अब घर में सारी सुविधा आपको, समय पर रोटी मिल रही है, झोपड़ी है, मकान है, जैसा भी आपको सुविधा क्रमानुसार मिली है, उसमें संतोष करो और उसमें बैठ कर अपना भक्ति करो। समय पर भूख लगेगी तो खाना खाया, भूख समाप्त हुई, वह इच्छा खत्म हुई, वो, वो कल्पना समाप्त हुई तो भक्ति करेगा। यदि रोटी मिली नहीं तो भक्ति कैसे करेगा? उसी को सोचता रहेगा कहाँ से लाऊं, कैसे मिलेगी। <laughs> भक्ति का सुमरण, रोटी का सुमरण होगा, वो भगवान का नहीं होता। अब जैसे घर छोड़कर चला गया, वैरागी बन गया, वहां जाके गर्मी भी लगेगी, सर्दी भी आवेगी, वर्षा भी होगी, उसके लिए फिर झोपड़ी डालनी पड़ेगी उसने, वहां झोपड़ी या गुफा खोदनी पड़ेगी। और भूख लगेगी फिर गांव में जाना पड़ेगा मांगने के लिए, दे दिए माई, दिए माई, गालिए <laughs> दिए एक रोटी। अब जब तक रोटी ना मिलेगी इतना भगवान तो याद आवे कोई ना, और रोटी रोटी याद आऊंगी इसके। तो परमात्मा कह रहा है, उन्हें बताया करके जो साधना करनी चाहिए, जो उसका तरीका है, वो तुम्हें पता नहीं। आप फिर ये सोच बैठे कि उन्हीं को भगवान मिलता होगा जो जंगल में चले जाते हैं, खड़े होकर तप करते हैं, दोनों के ऊपर तपते हैं। ये तो मूर्खों की साधना थी। परमात्मा कहते हैं कि दम्भ दम्भ करें, दम्भ माने पाखंड है। लोग दिखावा ड्रामा करते हैं, बैठ जाएंगे कि तो धूना लगा के ऊंचे से स्थान पर बैठेंगे ना, खूब दूर तो सब नदी का महात्मा बैठा है, ताकि दुनिया आने लग जाए और उसकी पूजा शुरू हो जाए। डंब करें डूंगर चढ़े, डूंगर माने पहाड़ पर बैठ जाते हैं जाकर ये लोग नकली। डंब करें डूंगर चढ़े अंतर झीनी झूल, और जग जाने बंदगी करें बो सूल बबूल। होए होए। परमात्मा अपने सूक्ष्म वेद में कहते हैं तो दुनिया तो जनता तो नहीं सोचा ये भक्ति कर रहा है, बड़ा महापुरुष है, धूना लगा के बैठा है और कपड़े भी त्याग रखे के लंगोट बांध रखा है। और परमात्मा कहते हैं जग जाने बंदगी करे, भक्ति करे, यो बोवे सूल बबूल। तप से जो तपस्या वो करते थे, दुर्वासा ने खूब तपस्याएं की थी और क्या प्राप्ति की? अंगारे भर लिए अपने अंदर, तोब, ये बकवाद सिद्धि की, वचन से किसी का नाश कर देना। अब दुर्वासा जी ने श्राप दे दिया बेमतलब बकवास का। अब उसने उसके बैड अकाउंट में लिख दिए वो छप्पन करोड़ मानस व्यक्ति उसने मार दिए वचन से, और वो उसके बैड अकाउंट में लिखे जाएंगे। जब ये कुत्ते की योनि में आओगा दुर्वासा, इसके सिर में कीड़े पड़ेंगे और वो छप्पन करोड़ आत्माएं इसको खा रही होंगी। ये बल बाल यहाँ कहते हैं तुमने उस दरगाह का महल नहीं देखा और धर्मराज के तिल तिल का लेखा।
तो इनो यहाँ बता रहे हैं जग जाने बंदगी करे, परमात्मा कहते हैं ये वो है सूल बबूल, इन्होंने तो कांटे बोली अपने भविष्य में, सिद्धि सिद्धि पा के किसी को बेनिफिट दे दिया, किसी को हानि दे दी, दोनों अपनी भक्ति अक्षीण करी, उधर से पाप इकट्ठे कर लिए। अब क्या बताना चाहते हैं परमात्मा कि घाटे बाद सब जग दुखिया। जैसे किसी को हानि होगी व्यवसाय के अंदर तो तो दुखी, स्वाभाविक दुखी है तो होगा, दुखी होगा। और जिसके घना बेनिफिट हो गया, जैसे किसी का एक लाख का लाभ हो गया व्यवसाय में, वो पांच लाख का काम शुरू करेगा और चार लाख लेगा कर्ज, फिर उसमें हो जा नुकसान, फिर वो, वो, वो कर्ज जो ले लिया, नुकसान भी ना होया, काम चल पड़ा, कुछ दिन में वो मांगने वाले शुरू हो जाएंगे आने, उसने नींद आवे नहीं, कभी फैक्ट्री में हड़ताल होगी, कभी कुछ हो गया, वह समस्या हो रहेगी। कहते हैं यहाँ हानि हो जा तो दुखी और लाभ हो गया तो दुखी, घाटे बाद सब दुख दुखिया। और के गृहस्थी बैरागी हो, अब बैरागी बनकर जंगल में जा बैठा, वहां भूख लगी, समस्या है, गर्मी और सर्दी वर्षा, ओले पड़े सिर में, फोड़ दे सिर ने, उसके लिए झोंपड़ी डाली, फिर बर्तन भी लाया तो इधर से मांगे मूंगे गए, फिर वो सांग जोड़ लिया जो छोड़ के गया था घर से, क्या फायदा है वहां जंगल में बैठने का। घर में समय पर टूक मिल रहा है, रोटी मिल रही है, खाओ और भजन करो, अपना काम भी करो, निर्वाह भी करो। तो ये वास्तविक तरीका यही था। इन नकलियों को देखकर हम सच्चाई हमें प्राप्त नहीं थी, हम भी ये सोचते रहे कि इन्हीं को भगवान मिलेगा, फिर भी हम छोटी मोटी अपनी राहत के लिए भगवान को याद करते रहते थे, वो भी तरीका ठीक नहीं था। कहते हैं घाटे बाद सब जग दुखिया के गृहस्थी बैरागी हो, और सुखदेव ने दुख के डर से गर्भ में माया त्यागी हो। अब माँ के गर्भ में बच्चे को अपना भविष्य का और पूर्व जन्म की सारी याद रहती है कि पिछले जन्म में मैंने क्या क्या गलतियां की, इतने मनुष्य जीवन मुझे मिले, मैंने कैसे बर्बाद कर दिए, संत पूरा मिला नहीं, साधना ठीक बनी नहीं, अटपट करके सिद्धियां प्राप्त करके अपना जीवन नाश किया, फिर चौरासी लाख योनियां भोगी मैंने। वो सारे इतिहास देखता रहता, पिछली बैकग्राउंड ट्रेलर चलता रहता है इसके आगे। अगला जीवन भी उसको दिखाई देता है कि इसमें मेरे साथ के के बनेगी। तो ये सोचता है कि हे भगवान, अब के इस नरक से निकाल दाता, पीछे गलती हुई सो हुई, अब के गलती नहीं करूंगा, परम संत को खोजूंगा, केवल भक्ति करूंगा, आपको याद करूंगा, पीछा छुटवाऊंगा, जन्म मरण का रोग कटवाऊंगा, और केवल अपना छोटा निर्वाह के लिए अपना सिंपल वे से रहूंगा और निर्वाह के लिए काम भी करूंगा, लेकिन भक्ति अवश्य करूंगा, मूल उद्देश्य जानकर करूंगा, मुझे एक बार निकाल दो बात आता। तो इसी बात को याद कर कर सुखदेव ऋषि जी ने बारह वर्ष तक गर्भ से बाहर नहीं आए।
फिर ब्रह्मा विष्णु महेश यहाँ के व्यवस्थक हैं, इनको चिंता बनी, काल ने इनको प्रेरणा की, रूममेट उसके हाथ में है। इन्होंने मीटिंग की कि अभी एक सुखदेव नाम के ऋषि, एक ऋषि है, एक बच्चा है, गर्भ से बाहर नहीं आ रहा है, बारह वर्ष हो गए, ऐसे अगर ये मर्यादा हमारी खराब होगी तो बहनें बारह बारह वर्ष तक बच्चों को गर्भ में रखने लगेंगी तो माँ दुखी हो जाएंगी। बच्चा तो नौ महीने मुश्किल से हो जाता है इन बहनों को, माताओं को गर्भ में रखना। तो उन्होंने सोचा भी चलो वो ऋषि आत्मा है, उससे प्रार्थना करते हैं, उसी को कहते हैं, उसको मनाते हैं। दोनों तीनों आगे। तब तीनों ने आकर कहा कि ऋषि भाई सुखदेव तू बाहर आ जा, ऐसे ऐसे हमारी परंपरा खराब मत कर। तब उसने कहा कि भगवान बाहर आते ही आपकी त्रिगुणमयी माया से ये जीव इतना अंधा हो जाता है, इसको भूत भविष्य का कुछ याद नहीं रहता, आप ये अपनी माया रोक लो तब मैं बाहर आऊं, कुछ देर के लिए रोक रोक दो। तो उन्होंने कहा भाई देखो इसको हम नहीं रोक सकते, ये हमारे बस से बाहर की बात है, हमारे अंदर एक ऐसा गुण भर रखा है तो इसको हमारे लिए रोकना असंभव नहीं है। तो सुखदेव बोला मैं तो बाहर आऊं नहीं, चाहे बीस वर्ष रहना पड़ो, सौ वर्ष रहना पड़ो। तब उन्होंने लास्ट में ये फैसला किया भी हम ज़्यादा देर नहीं रख सकते, हमारा शरीर फट जाएगा, हम केवल इतनी देर रख सकते हैं। ये देख ले कितना क्षण है। सुखदेव जी ने कहा कि आप इतना ही रख लो, देर रोक दो इसको। तो जब वो बाहर आते हैं तुरंत उनकी त्रिगुण, तीनों गुणों का जो इफेक्ट है हमारे ऊपर एकदम असर करता है। उस समय जब वो माँ के गर्भ से बाहर आया तो वो इतनी देर रोके, इतनी देर में बाहर आ गए, वो चले गए। अपने आत्माओं उसको इस दुख के डरते हैं गर्भ में माया त्यागी कि मैं इस संसार के चक्कर में नहीं पड़ूंगा, अपना मोक्ष कराऊंगा। मोक्ष बालकों का खेल है। घर से उठ गया, आकाश पिछले संस्कार से उसमें इतनी सिद्धि थी, आकाश में उड़ जाता था, आकाश में उड़ गया, आगे जाके धरती पर टिकना तो पड़ेगा, आकाश में कितने दिन रहेगा, रोटी भी खानी है, आगे नहाना धोना भी होता है। फिर वह तो पृथ्वी पर फिर गिरा वापस। कहने का भाव ये है कि फिर इस पिछले पूर्व जन्म के भक्ति शक्ति से कुछ सिद्धियां आ जाती हैं और उन सिद्धियों से हम ये मान बैठते हैं कि ये बड़ा महापुरुष है। सिद्धि तो इस प्राणी का सबसे बड़ा दुश्मन है और इसके लिए ये, इसी के कारण ये सब ऋषि और महर्षि प्रसिद्ध हो रहे थे। अंत में।
आपने कथा बहुत बार सुनी है सुखदेव ऋषि की। ये ऋषि मैं ऋषियों में जाता था, इसका बड़ा सत्कार करते थे, स्वर्गलोक में जाता था वहां भी इसको विशेष आसन दिया जाता था, बड़े महापुरुष हैं। एक दिन विष्णु लोक में चले गए। प्रत्येक जैसे प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट में और प्रत्येक प्रांत में गवर्नमेंट रेस्टोरेंट, गवर्नमेंट वो होते हैं, ये रेस्ट हाउस होते हैं, उसमें उच्च अधिकारी ही रुका करते हैं। तो ये सुखदेव प्रत्येक भगवानों की इन लोकों में, शिवलोक में, विष्णु लोक में, ब्रह्मा जी के लोक में, इंद्र के लोक में, इनके अपने अपने अलग से रेस्टोरेंट हैं जिसमें अधिकारी गण यानी देव लोग ही जाकर रुकते हैं। तो ये पहुंच गया वहां पर सुखदेव ऋषि विष्णु जी के लोक में। उस रेस्ट हाउस में जाने लगा, सामने खड़ा था गेट कीपर, उसने रोक दिया, ऋषि जी रुको। कहा जी बोलो। आपका अपॉइंटमेंट लेटर दिखाओ, आप कौन हो, किस रैंक के हो, और क्या मतलब कि आपका गुरु कौन है? कि मेरा कोई गुरु नहीं, मुझे गुरु की क्या आवश्यकता है जब मैं, मेरे पास इतनी पावर है, ऐसी शक्ति है। बोला जी ऐसे नहीं, इस रेस्ट हाउस में वही आ सकता है जिसके पास ये, जिसका अपॉइंटमेंट हो रहा हो। और कहने का भाव यह है कि जो कोई अधिकारी हो, गुरु जिसने धारण कर रखा हो, और गुरु भी मान्यता प्राप्त हो, नकली गुरुओं से भी अलाउड नहीं आना, नकली गुरुओं के भक्ति करके गुरुओं से। तो ऋषि उस सुखदेव ने काफ़ी उसको उनके साथ जख मारा, लेकिन उन्होंने फाइनल कर दिया कि नहीं, विष्णु जी का आदेश। तब ऋषि ने सोचा था, सुखदेव ऋषि ने, कि विष्णु जी बड़े खुश होंगे मेरे तय, मैं ऐसी भक्ति की हुई है और वो भगत बछल है। तो सुखदेव ऋषि ने कहा कि विष्णु जी से बात कराओ मेरी, तुम मुझे क्यों नहीं जाने दे रहे हो? तो वो पार्क, वो पहरेदार गए विष्णु जी के पास, बाकी वहीं खड़ा रहा एक दो, कि भगवान ऐसे एक ऋषि आए हैं, सुखदेव नाम बता रहा है, और वो जिद कर रहा है इस स्वर्ग के अंदर रेस्टोरेंट में जाने का, रेस्ट हाउस के अंदर जाने की। तो विष्णु जी ने पूछा फिर आपने मना क्यों किया? कि उन्होंने बताया कि उनका गुरु नहीं है कोई, निगुरे हैं वो, अधिकारी नहीं है, और आपका आदेश है कि जो निगुरा व्यक्ति हो, जिसका गुरु नहीं हो, इसमें अलाउड नहीं है। आदेश दो भगवान, क्या आदेश है आपका? कि बिल्कुल ठीक है, नहीं जाना चाहिए। अब वो जिद कर रहा है कि मैं भगवान से बात करके ही वापस जाऊंगा, नहीं तो यही बैठूंगा। तो भगवान विष्णु ने आए बाहर। अब ऋषि जी ने सोचा तो यूं था कि विष्णु जी बड़ी शाबाशी देंगे मेरे को, और ये सोच रहा था कि ये पहरेदार गेट कीपर ये मुझे जानबूझ कर हरास कर रहे हैं, विष्णु जी तो आते मुझे सीने से लगाएंगे, भगत वत्सल भगवान हैं, सतोगुणी हैं। जब भगवान विष्णु ने आकर पूछा कि ऋषि जी क्या वाद विवाद है तुम्हारा, यहाँ कैसे आए आप?
तो आधा फ्यूज तो वहीं हो गया भगवान के चेहरे को देखकर कि आज ठीक ढंग से बोल नहीं रहे। तब ऋषि ने कहा कि सुखदेव ने जी मैं ऐसे ऐसे, सुखदेव नाम है मेरा, और मैं रेस्ट हाउस में इस रेस्टोरेंट में जाना चाहूँ था स्वर्ग में, इन्होंने मना कर दिया जाना, इन्होंने मुझे रोक दिया। तो भगवान विष्णु ने उन्हीं के सामने पूछा पहरेदारों से, भी क्यों रोक दिया आपने ऋषि जी को? पहरेदारों ने बताया कि आपका आदेश है, जिनका गुरु नहीं है, मान्यता प्राप्त गुरु, वो इस आपके रेस्टोरेंट यानी इस आपके स्वर्ग में अलाउड नहीं है। तब विष्णु जी ने पूछा क्यों ऋषि जी आपका कोई गुरु नहीं? अक नहीं जी। सुखदेव बोले नहीं मेरा कोई गुरु नहीं। कि जाइए आप यहाँ से और गुरु बना कर आइए यहाँ पर। अपने आत्माओं देखो, सूक्ष्म वेद से ज्ञान से आपको पता चलेगा, सूक्ष्म वेद से, ये तत्व ज्ञान से। अब देखो अभी तक हम क्या देखा करते, दास ने खूब देखा है, जिन्होंने लाल कपड़े पहन लिए और कोई गुरु पद प्राप्त कर लिया, घर त्याग दिया, संन्यास हो गए, ब्रह्मचारी हो गए, तो वो ये सोचा करते गृहस्थी तो एक नेग्लेक्टेड आदमी है। उनको ये जैसे पहले शूद्रों को सोचा करते थे, इनकी ऐसी दृष्टि थी इन ऋषियों की कि गृहस्थी तो एक वैसे रिजेक्टेड आदमी होता है, आदरणीय नहीं होता। अब सुखदेव ऋषि ने कहा कि जी मैं किसको गुरु बनाऊं, मेरे योग्य गुरु पृथ्वी पर नहीं है। तो भगवान ने कहा कि ऋषि जी ये भी तेरा बहम है, तेरा अहंकार बोल रहा है, और जाइए राजा जनक से को गुरु बनाइए। ओए होए। राजा जनक को गुरु बनाना, जो सीता जी के पिताजी कहलाए थे राजा जनक। अब राजा जनक के काफी रानियां थी, गृहस्थी थे और भगत भी थे। अब सुखदेव ऋषि इतना अहंकारी कि गृहस्थी लोग, राजा लोग तो मेरे चरण छूते हैं और मैं गृहस्थी को जाकर के, राजा को जाकर के नमस्कार करूं, क्योंकि गुरु बनाना है तो प्रणाम भी करना है, दंडवत भी करनी है, मत्था भी रगड़ना है। अहंकार खड़ा हो गया, वहां से तो आ गया, लेकिन वो दूसरे स्वर्ग में, कॉमन स्वर्ग है इंद्र का लोक, उसमें ये चला जाता था। जब उसमें दोबारा गया उस दिन उसका चेहरा उतरा हुआ था। अन्य जो देव वहां बैठे थे वो कहने लगे ऋषि जी आज क्या बात है, मायूस बहुत हो तुम।
तब ऋषि ने कहा कि ऐसे ऐसे मैं विष्णु जी के लोक में गया था, भगवान ने मुझे स्वर्ग में प्रवेश करने से मना कर दिया। तो जितने भी वहां बुद्धिमान भगत संत महात्मा बैठे थे, ऋषि और देव, वो कहने लगे ये बात जची नहीं सुखदेव, आपकी बात हमारे गले नहीं उतर रही कि भगवान विष्णु और आपको ऐसे अनादर किया आपका, नहीं कोई बात बता, गलती क्या है। तब उसने बताया कि भगवान ने कहा कि तू गुरु नहीं बना रखा, इसलिए आप यहाँ रहने के अधिकारी नहीं हो। तब उन महापुरुषों ने जो वहां बैठे थे बुद्धिमान, उन्होंने कहा कि सुखदेव आपका कोई गुरु नहीं है? हाँ कि नहीं, मेरा कोई गुरु नहीं है। धिक्कार है तेरे जन्म को। सभी ने एक स्वर में बोला जो बुद्धिमान होते, क्या करेगा तू इस मिट्टी का, ये बैटरी चार्ज है तेरी, कुछ दिनों में खत्म हो जाएंगी ये सब सिद्धियां, और कीड़े मकोड़े की पशुओं की योनि में जाएगा, गधा बनेगा, गुरु धारण करना पड़ेगा। और फिर दूसरा भगवान ने कह दिया, फिर अग्रम अग्रम कैसी भले आदमी, जब भगवान विष्णु ने कह दिया उसकी, तो उसी को तुम भगवान मानते हो, तो उसी ने कह दिया गुरु बना, और फिर भी तेरे अंदर ये अग्रम अग्र है तो काहे का तू ऋषि है। तब वहां क्या कहता है वो भाई, राजा जनक गृहस्थी भाई, कैसे शीश निवाऊं जाई। सुखदेव बोले ज्ञान विवेका, हम स्त्री का मुख नहीं देखा। देख कहाँ अड़गी काल की आंट, अड़ंगा कहाँ डालिया उसने कि राजा जनक गृहस्थी भाई, और कैसे शीश निवाऊं जाई। और बोले सुखदेव ज्ञान विवेका, अपनी बुद्धि से उसने खूब सोच समझ गया बात कही कि मैंने स्त्री का मुख नहीं देखा, मैं तो बाल ब्रह्मचारी हूँ और राजा एक गृहस्थी आदमी है, उसके घनी नारायणियाँ भी कई हैं, और उसको कैसे माथा टेकूंगा, कैसे ना सिर झुकाऊंगा, मेरी तो नाश हो जाएगा इज्जत का। तब ऋषि बोले भाई इज्जत ले ले, और चाहे भगवान ना तो अगली जन्म में गधा बनेगा या सारी इज्जत तेरी बिखरती फिरेगी ऋषि जी। अब उसको फिर एक झटका लगा एकदम, क्योंकि महात्मा भगत है वो, चल भगवान के लिए भटक रहा है, उसके अंदर जगह है भगवान की, लेकिन अज्ञान अहंकार, अज्ञान से अहंकार बनता है। तो उसको एकदम झटका लगा और उसकी एकदम पिछला बैकग्राउंड चल पड़ी।
अभी आपने सुने Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji महाराज के मंगलमय Satsang प्रवचन। आइए अब सुनते हैं उन भक्तों के अनुभव जिन्होंने संत रामपाल जी महाराज के प्रमाणित ज्ञान से प्रभावित होकर नाम दीक्षा लेकर अनेकों लाभ प्राप्त किए।
नमस्कार जी, क्या नाम है जी आपका?
नमस्कार सर। सर मेरा नाम आंचल रावत है।
आंचल रावत जी, आप कहाँ से हैं?
सर मैं ज़िला टिहरी उत्तराखंड से हूँ।
आंचल जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा मैंने 2019 को ली थी।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं किया करती थी?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले सर मेरी फैमिली राधा स्वामी पंथ से जुड़ी थी, तो हमने भी बचपन से वही भक्ति करी है।
क्या कारण बना कि आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में आई?
संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में आने का कारण पहला तो एक मेरी तबीयत ख़राब हो चुकी थी और साथ में मेरे पापा हैं, उनकी भी तबीयत ख़राब हो गई थी। सर मेरे जो था पूरे बॉडी में पेन होता था, तो क्या बोलते हैं, हमने काफ़ी डॉक्टर्स को दिखाया तो उसमें कहीं पे अपेंडिक्स निकला तो कहीं पे कुछ और अलग अलग प्रॉब्लम्स निकली, तो वो ठीक नहीं हुई। और मेरे पापा को लंग्स डिजीज़ थी तो वो भी कहीं ठीक नहीं हुई। इस कारण से हम संत रामपाल जी महाराज जी के पास हैं।
तो संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको कोई लाभ भी मिले?
हाँ जी सर, संत रामपाल जी महाराज जी के शरण में आने के बाद हमें बहुत लाभ हुए। मेरी जो बीमारी थी, पहले तो हमें मोक्ष का साधन मिला, जन्म मरण से जो छुटकारा वो हमें मिल चुका था। मेरे साथ ऐसी प्रॉब्लम होती थी कि मैं स्कूल जाते टाइम ही सुबह मेरे पेन स्टार्ट हो जाता था, जैसे स्कूल का टाइमिंग होता था, और 12-1 बजे के करीबन वो मेरा जो दर्द होता था वो ठीक हो जाता था, मतलब मैं बेहोश जैसी हो जाती थी। और स्कूल का टाइमिंग जैसे ही ख़त्म होता था वो सही हो जाता था पेन, मतलब वो सिर्फ स्कूल के टाइमिंग पे मेरा जो दर्द था वो पूरा रहता था। दूसरा मेरे पापा जी की जो तबीयत थी वो थी, उनको खून की उल्टियाँ होती थी, तो वो जो डॉक्टर में दिखाया तो डॉक्टर ने उन्हें ये बताया कि वो फ़ॉरेन में कहीं ऑपरेशन करवाएंगे तो ही ठीक होंगे, यहाँ उसका कोई ऑपरेशन का कोई इलाज नहीं था उसका। उनके लंग्स में कुछ प्रॉब्लम थी, वो उनके लंग्स में जो थे छेद थे हो रखे, तो उस वजह से उनको खून की उल्टियाँ होती थी। तो इस वजह से डॉक्टर ने उन्हें फ़ॉरेन रेफर मतलब बोला कि वहाँ जाके ही वो ऑपरेशन होगा, यहाँ उसका ऑपरेशन नहीं है। डॉक्टर ने ये बोला था कि एक लंग जो है पापा का वो पूरा ख़राब हो चुका है, वो काटना पड़ेगा। तो फिर मतलब उन्होंने फ़ौरन का बताया कि वहाँ जाके इसका ऑपरेशन हो सकता है, अगर ये ऑपरेशन होगा, मतलब उसमें कोई चांसेस नहीं थी कि उनका बचना, कोई चांसेस नहीं था, अगर ये ऑपरेशन मतलब सक्सेसफुल हो ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं थी। संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में आने से ही मैं पहले तो मैं ठीक हुई और दूसरे मेरे पापा हैं उनकी तबीयत भी एकदम ठीक हो गई। और तो अभी हमें पहले ये तीन लाभ मिल गए मुझे। आ, मेरी आयु जो परमात्मा ने संत रामपाल जी महाराज ने बढ़ा दी, मेरे पापा की आयु संत रामपाल जी महाराज जी ने बढ़ा दी। बाकी दिन प्रतिदिन हमें लाभ मिलते ही रहते हैं, तो बहुत बड़े चमत्कार, छोटे छोटे बड़े बड़े चमत्कार होते रहते हैं हमारे साथ संत रामपाल जी महाराज जी की दया से।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले। हम आपसे एक बात पूछना चाहते हैं कि आपने बताया कि पहले आप राधा स्वामी के सत्संग में जाते थे, तो राधा स्वामी में और संत रामपाल जी महाराज में आपको क्या अंतर नजर आया?
राधा स्वामी में जो सत्संग मतलब जो बताया जाता था वो हमारे वेद शास्त्रों के अनुसार नहीं था, और संत रामपाल जी महाराज हमारे वेद शास्त्रों से प्रमाणित ज्ञान हमें बताते हैं। तो यही फ़र्क सबसे बड़ा तो यही था कि हमें शास्त्र अनुसार भक्ति मिली है संत रामपाल जी महाराज जी के पास आकर, जिससे हमें लाभ हुआ।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ली जा सकती है?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा आज विभिन्न चैनलों पर संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग आता है, उसके नीचे एक येलो लाइन, येलो कलर की हेडलाइन आती है जिसमें नंबर्स हैं, उन नंबर पर कॉल करके आप संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद जी।
अच्छा है।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji महाराज के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।